पर बात करते हैं इन दौर की जहां जिले के महों में सोंबार को कावडियात्रा के दौरान करेंट लगने से एक कावडिये की मौत हो गई जबके तीन जखमी हो गए हैं डीजे की धुन पर डांस कर रहे एक कावडिये का हाथ 11,000 किलो वाट की किविजली की लाइन से टच हो गया था जिससे वाहन में करेंट फैल गया और करेंट लगने से कुछ कावडिये वाहन की छत पर ही गिर गए घटना सिम्रोल थाना छेतर की है सिम्रोल टी आई आरेस भदवरिया ने बताया की हाथ सा दोपहर करीब एक बज़े हुआ था उस समय कावड़ी आपस में डांस कॉम्पटीशन कर रहे थे करेंट लगते ही युबक गिरने लगे एक युबक रोना की मौके पर ही मौत हो सिबको इन दोर के मवाई अस्पताल रिफर किया गया है लोकेस और रतुल का इलाज महों में हो रहा है इधर स्पी भगवत सिंग विर्दे ने बताया की गंभीर घायलियूकों का इलाज चल रहा है वहीं डीजे के संचालकों के विरुद्धला परवाही का मुकदमा भी द काम बगोदा जा रही थी कामड का यह चौथा वर्स था कामड यात्रियों से सुल्क भी लिया जाता है पीकप में करेंट आ जाने से 10 कामडियों की मौत हो गई थी जबकि 16 बुरी तरह जुलज गये थे हादसा मेखली गंज थानाचेत्र के धारला ब्रिज पर हुआ था 27 का पेट में कामड यह आ गए थे हैं